नमस्कार, News18 India में आपका स्वागत है और आज हम पहुंचे हैं एक ऐसे शख्स के पास में जो पहचान के मोहताज नहीं है, क्योंकि खूब उनकी वीडियो वायरल हो रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी खुद उनके सामने झुककर प्रणाम किया, उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। हमारे साथ में swami shivanand जी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है News18 India में। कैसा लगा था जब प्रधानमंत्री ने खुद आपको झुककर प्रणाम किया था?
हमारा मन में चिंता हो गया जय पद्मश्री अवार्ड हमको नहीं दिया, विश्व को दिया।
हम्म।
विश्व योगा करने से लंबा आयु होगा और निरोग पद्धत होगा, इसीलिए नरेंद्र मोदी हमको दिया जो विश्व को
हम्म। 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 हम्म।
भला हो।
हम्म।
लाभ होगा, फायदा होगा।
लाभ होगा। अच्छा स्वामी जी, जब आप जा रहे थे अवार्ड लेने के लिए तो प्रधानमंत्री के सामने आप झुकने जा रहे थे, तो प्रधानमंत्री खुद उठ गए, पहले से वो भांप गए थे कि उनको प्रणाम करने जा रहे हैं।
इसका इसका Indian कल्चर नियम है, honourable person I should bow my head, ऐसे हमारा चिंता हो गया।
हम्म, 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 hmm, हम्म, हम्म, हम्म। राष्ट्रपति भी देखे, जब ये तस्वीरें देखा राष्ट्रपति जी ने जिन्होंने अवार्ड आपको दिया, तो वो भी मुस्कुराने लगे उस समय। आपने देखा था उनको?
नहीं,
अच्छा, राष्ट्रपति जी को नहीं देख पाए थे।
नहीं, हाँ,
अच्छा, आ, आपका आधार कार्ड पे क्या है जन्मतिथि? आ, आपके आधार कार्ड पे?
हाँ, आधार कार्ड है,
हाँ, क्या जन्मतिथि उस पे क्या लिखा हुआ है?
लिखा हुआ है आठ अगस्त अठारह सौ छियानबे।
हम्म। अच्छा, इसके पीछे क्या वजह है आप इतनी उम्र के बाद भी इतने एक्टिव हैं?
एक्टिव है, डेली योगा प्रैक्टिस करता है, जॉब करता है, और हमारा मन में टेंशन नहीं है, खाना पीना सादा है, सिंपल लाइफ, दो मीटर दो मीटर चिंता नहीं है।
हाँ। हम्म। अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म।
हमारा तो इनकम नहीं है, किंतु खाना पाना गुरु कृपा से चलता है।
इस उम्र में भी योग करते हैं आप?
हाँ,
अच्छा।
जो करता है morning walk.
अच्छा।
I advise all make a habit of walking at least for half an hour.
अच्छा।
It is my advice.
कितना देर रोज लगाते हैं आप? टाइम कितना लगाते हैं योग में?
Uh, one hour for walking.
एक घंटा पूरा।
<laughs> Uh, sometimes um, माने one and half an hour
हाँ। अच्छा।
walking.
तो अच्छा, लो, लोगों को सिखाते भी हैं आप?
नहीं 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 नहीं, only for my personal life.
अच्छा। तो अच्छा, तो आपको तो देख के बहुत सारे लोग सीख भी गए होंगे और आपको देख के कर भी रहे होंगे।
আর এখন ज़्यादा उम्र हो गया, और और कौन सीखेंगे।
हाँ जी, हाँ, आप बताएं।
अभी बाबा जी ने एक घंटा डेढ़ घंटा वॉकिंग कर रहा है और एवरी डे एक घंटा योगा कर रहा है फ्री फ्री हैंड एक्सरसाइज कर रहा है प्राणायाम कर रहा है और मुद्रा भी कर रहा है शीतली शीतली प्राणायाम कर रहा है शीतली मुद्रा है हाँ सर्वांगासन कर रहा है पवन
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
पवन मुक्त
मुक्तासन
हम्म।
पश्चिम उत्तर ওই
पश्चिमोत्तानासन।
जो युवा होंगे, नवयुवक होंगे, तो बाबा जी को देख के भी तो प्रेरणा ले रहे होंगे ना?
हाँ बाबा जी कुछ बानी नहीं देता है बोलो सी माई लाइफ मेरा जीवन देखो आपको जो भला लगे वो ग्रहण करो जो भला नहीं लगे नहीं ग्रहण करो।
हाँ। हम्म। हम्म।
वह बाबा सुबह 3 बजे से रात 9 बजे तक एक्टिव रहता है।
हम्म।
खाना पीने के बाद भी कोई डे टाइम कोई स्लीपिंग नहीं है बाबा का।
अच्छा, दिन में नहीं सोते और रात में कितना देर सोते होंगे?
नो नो स्लीपिंग रात में 9 बजे सोते हैं तो सुबह 3 बजे उठते हैं।
अच्छा।
ऐसा बाबा का एक्टिव लाइफ.
अच्छा।
একাষ্টম বাবা একাষ্টম
हाँ जी, क्या कर रहे हैं?
Accustomed to
হ্যাঁ
अच्छा।
this life.
हम्म। अच्छा, अवार्ड से सम्मानित किया गया।
Early Baba keep early hour হ্যাঁ from very beginning of my life
आ, <clears throat> इस जी इस उम्र में 126 साल उम्र,
125 कंप्लीट, 26 चल रहा है।
126, हाँ।
हाँ 26 चल रहा है।
तो सरकार ने रिकॉग्नाइज किया, हाँ?
सरकार में जो रिकॉग्नाइज किया है बाबा जी देखिए बाबा जी का एक he is a sadhu saint he is following the Indian culture he has got it.
हम्म।
उन्होंने जो उन्होंने जो गुरु गुरु जी थे उनके पास ये कल्चर मिला है।
हम्म। हम्म।
क्या है ना रिनाउंसिएशन त्याग त्याग का जीवन।
हम्म। हम्म। हाँ।
देखिए 2 मीटर कापड़ पड़ रहा है, 2 मीटर 2 मीटर 4 मीटर ऐसा भी चलता है, खाना भी सादा है।
हम्म।
तो रिनाउंसिएशन का जो है बाबा दिखाता है जे ये रिनाउंसिएशन ये Indian कल्चर है।
हम्म।
सब सबका देश का एक भाव है।
I should respect all.
ये जो पुरस्कृत किया गया, अवार्ड मिला, तो किसको आ, समर्पित किसको किया बाबा जी ने?
बाबा जी समर्पित किया है ये दे और विश्ववासी के लिए जे ये पुरस्कार मिलने के बाद विश्ववासी का थोड़ा योग के पर ध्यान देगा।
हम्म।
হ্যাঁ
योग के पर they will give their concentration and they will practice, they will see that Baba Baba का जीवन अभी देखिए 125 में उम्र में उनका कोई बीमारी नहीं है। तो ये देख के सब अनुप्राणित होगा, सब योग प्रैक्टिस करेगा। ऐसा बाबा का समर्पित किया विश्ववासी के लिए योग।
आ, बाबा जी ये बताइए कि आ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब से प्रधानमंत्री बने आ, उसके बाद योग को लेकर काफ़ी ज़्यादा उनका फोकस रहा है, या योग दिवस मनाने लगा, आ, पूरे विश्व में मनाया जाता है, तो प्रधानमंत्री ने इसको काफ़ी बढ़ावा दिया है।
হ্যাঁ
और आप योग करते हैं इतने साल से, कई साल हो गए, सैकड़ों साल हो गए आपको करते हुए, तो आपको लगता है कि आ, उसकी वजह से एक आपको अवार्ड दिया गया कि आ, योग गुरु भी आप हैं?
विश्ववासी विश्ववासी जो करने से अनुप्राणित होगा, इसीलिए दिया
हाँ। हम्म। हम्म।
award.
हम्म।
क्योंकि मान लीजिए बात तो बात तो बहुत बातें में हो, हो सकता है, लेकिन एक तो लिविंग एग्जाम्पल दिखाना वो तो जरूरी होता है ना लोग को कन्विंस करने के लिए।
हाँ, आगे आ जाइए थोड़ा सा। हाँ। हाँ।
तो सारा विश्व को प्रधानमंत्री ने क्या दिखाया, देखो योग करने से एक
हाँ, हाँ। हाँ।
हमारे देश में
आदमी 126 साल का उम्र में भी इतना सुस्त सबल रहते हैं।
हाँ।
तो योग एक पार्ट उनका लाइफ है। उसके बाद दूसरा भी एक चर्चा है, दो आप ये यंग जनरेशन के बारे में बोल सकते हैं ना, तो हमारा आजकल का जीवन यात्रा बहुत ही इनडिसिप्लिन हो गया।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
हम्म, हम डिसिप्लिन नहीं मानते हैं, हम खाने पीने में सोने में कुछ किसी भी डिसिप्लिन नहीं मानते हैं। आजकल क्या क्या होता है, रात दो अढ़ाई बजे तक तो हम लोग जाग जाते हैं, सोते हैं, हैं।
जागते हैं, हाँ।
तो वो डिसिप्लिन बाबा का जो जीवन शैली है वो बहुत ही डिसिप्लिन एंड रेगुलेटेड जीवन है।
बाबा जी से एक सवाल और, आ, तमाम आ, लोगों को, युवाओं को, आ, उनको क्या आप सीख देना चाहेंगे अपने अनुभव से, अपने योग से? क्या आप एग्जाम्पल उनको क्या सीख देना चाहेंगे?
কোনো আমার কোনো ইচ্ছা, তখন বয়স হয়ে গেছে, আমি I cannot
हाँ।
Baba ji actually Baba ji sets an example, दिखाता है जो मेरा
teach. ज़्यादा उम्र।
दिखाते हैं।
जीवन के देखो, जैसा डिसिप्लिन लाइफ है, जैसा हम वॉकिंग करता है, जैसा हम योगा करता है, वो आप देख के सीखो।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
हम लोग को भी ऐसा ही कोई कभी नहीं बोलता है जो तुम करो, लेकिन हम देख के सीखता है बाबा का जीवन।
अच्छा।
हम थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करता है योगा।
अच्छा। हाँ, हाँ।
Example is better than precept.
Hmm.
Example is better than precept.
Hmm.
You should see my life.
Hmm.
What is good you may accept, what is bad you may reject. No problem.
hmm.
और एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, बाबा जी कभी नेगेटिव थिंकिंग को नहीं प्रश्रय देता है।
हाँ, बस। हम्म। नहीं, नहीं। हाँ।
हर कोई सिचुएशन में उन्होंने पॉजिटिव थिंकिंग आ जाते हैं।
हम्म।
Positive.
हाँ, बाबा जी का जब छः साल उम्र हुआ तब बाबा जी का एक दिन बाबा जी का पिता माता का देहांत हो गया।
हाँ।
तो ये एक छः साल का बच्चे के लिए सबसे बड़ा नेगेटिव घटना होता है।
हम्म।
लेकिन उस घटना से उन्होंने यही सोच उनके मन में आया, ये the world is my home, its people are my father and mother, to love and serve them is my religion. ये विश्व संसार मेरा घर है, इसके लोगों ने मेरा पिता माता है, इनको इनको सेवा करना ही मेरा धर्म है। तो वो जो सोच बाबा जी का मन में आया छः साल साल आठ साल उम्र में, अभी बाबा जी वही प्रैक्टिस कर रहा है।
ठीक है, वही प्रैक्टिस कर रहे हैं।
हाँ, पूरा दुनिया में।
तो लगभग 126 साल की उम्र आ, होने वाली है और लगातार और हर रोज योग करते हैं। एक सेट दिनचर्या है, जल्दी सो जाना और जल्दी उठना, ये तमाम चीज़ें हैं जिसको दिनचर्या में इन्होंने शामिल किया है। सादा जीवन जीते हैं और खाना भी सादा ही होता है। तमाम ऐसे लोगों के लिए एक बड़ा उदाहरण है। जो लोग तमाम फास्ट फूड खाते हैं उन लोगों के लिए swami shivanand जी एक बड़े उदाहरण के तौर पर सामने आए हैं। कैमरामैन नीरज तिवारी के साथ रवि सिंह, दिल्ली, News18 India.